जय हिंद दोस्तों, mann ki facts यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम फिजिक्स सब्जेक्ट के मोस्ट vvi चैप्टर लाइट से जितने भी मोस्ट vvi question है उसको आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। साथियों, आप सभी को हम दोपहर में फिजिक्स के most VVI chapter lights, electricity, heat यह सभी चैप्टर से संपूर्ण एक वीडियो बनाकर आप सभी को हम देंगे, जिसमें 500 मोस्ट vvi question होंगे। ऐसा ऐसा क्वेश्चन होगा जो 30 जुलाई को, मतलब परसों जो पूछा जाएगा ना, उसमें कई क्वेश्चन आपको हूबहू देखने को मिलेंगे। फिजिक्स का संपूर्ण आप सभी को मिल जाएगा दोपहर में, और शाम को आपको केमिस्ट्री सब्जेक्ट के आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, 500 क्वेश्चन एक वीडियो से 500 क्वेश्चन फिजिक्स का और एक वीडियो से 500 क्वेश्चन केमिस्ट्री का रहेगा। ठीक है, आज की इस वीडियो में हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग रिवीजन करने वाले हैं लाइट चैप्टर का। ठीक है ना, तो थोड़ा सा स्पीड चलेंगे क्योंकि रिवीजन है, क्योंकि अब समझने बुझने का समय जो है अब नहीं रहा है, और आप सभी को कई वीडियो हमने हम लोग लाइट चैप्टर को अच्छे से पढ़ लिए हैं। ठीक है ना, तो थोड़ा सा स्पीड चलेंगे, लाइट चैप्टर को आज हम लोग रिवीजन करेंगे। आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करना है, ठीक है ना, जितना हो सके उतना क्वेश्चन, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करना है। ठीक है, तो चलिए बिना समय गवाए यह सभी प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि सवाल नंबर 22 की एक बीकर की तली में कोई वस्तु रखी है तथा बीकर में 12 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक कोई द्रव भर दिया जाता है। यदि वायु की अपेक्षा द्रव का अपवर्तनांक 4/3 हो तो वस्तु बीकर की तली से ऊपर उठी प्रतीत होगी। कितनी सेंटीमीटर वस्तु ऊपर प्रतीत होगी? चलिए आप सभी को बताना है सवाल नंबर 22 का कौन सा ऑप्शन सही होगा। चार ऑप्शन दिया गया है, चार ऑप्शन दिया गया है, आप सभी को बताना है, फटाफट आप सभी को बताना है। समय आप सभी के पास बहुत ही कम है, जितना हो सके लाइट्स, जितना हो सके इलेक्ट्रिसिटी, जितना हो सके हीट्स, जितना हो सके पीरियोडिक टेबल, जितना हो सके कार्बन, जितना हो सके मेटल एंड नॉन मेटल, यह सभी सब्जेक्ट से जितना हो सके उतना क्वेश्चन को आप देख लीजिए। आप सभी को सबसे ज़्यादा अगर सबसे ज़्यादा अगर मार्क्स अगर आपको उठ, उठाने का प्रयास करिएगा, मतलब सबसे ज़्यादा अचीव करना है मार्क्स को, तो वो आपका यही सब चैप्टर आपको देगा। सबसे ज़्यादा यह सभी चैप्टर से ज़्यादा आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और क्वेश्चन अगर ज़्यादा पूछे जाते हैं तो ज़्यादा अगर यह सभी क्वेश्चन को अगर सही कीजिएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिलेंगे। ठीक है ना, चलिए आप सभी को बताना है सवाल नंबर 22 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। 22 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका 3 सेंटीमीटर। सवाल नंबर 22 का जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 3 सेंटीमीटर। अपवर्तनांक 4/3 को अगर 12 सेंटीमीटर हाइट से अगर आप काटिएगा तो वो आपका मान निकल कर आ जाएगा, ठीक है ना, वो 3 सेंटीमीटर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं कि श्वेत प्रकाश में रंग कितने होते हैं। चलिए श्वेत प्रकाश में रंग कितने होते हैं, तो आप सभी जानते हैं कि श्वेत प्रकाश में रंगों की जो संख्या होती है वो 7 होती है, वो रंगों की जो संख्या होती है वो 7 होती है। ठीक है ना, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर 23 कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक 1.50 है।
तथा कांच के सापेक्ष हीरा का अपवर्तनांक एक दशमलव छः एक है तो वायु के सापेक्ष हीरा का अपवर्तनांक कितना होगा। चलिए सवाल नंबर तेईस का क्वेश्चन को आप देख लीजिए और ऑप्शन कौन सा सही होगा आप सभी फटाफट बताइए, जितना जल्दी हो उतना जल्दी बताइए, ठीक है। चलिए सवाल नंबर तेईस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा टू पॉइंट फाइव वन हो जाएगा, ठीक है ना। सापेक्ष वायु के सापेक्ष और हीरा का सापेक्ष के अपवर्तनांक अगर आप निकालिएगा तो वो आपका मान निकल कर आ जाएगा दो दशमलव चार एक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर दो की जो वस्तु हो जो वस्तुएं सभी रंगों को परावर्तित कर देती है उनका रंग होगा, उनका रंग होगा। जो वस्तुएं सभी रंगों को परावर्तित कर देती है उनका रंग होगा। चलिए चार ऑप्शन देख लीजिए, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आप सभी को फटाफट बताना है, ठीक है। चलिए आप सभी को बताना है, यह सभी जो क्वेश्चन है काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है, यह सभी जो क्वेश्चन है लास्ट चैप्टर के काफ़ी वीवीआई है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन biharpolytechnic में पूछता है, इस बार भी संभावना है कि तीस जुलाई को आएगा, तीस जुलाई को यह सभी क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। चलिए आप सभी को फटाफट बताना है कि जो वस्तुएं सभी रंगों को परावर्तित कर देती है उसको रंग, उस रंग, उसका रंग कौन सा होगा। सवाल नंबर दो का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, वो हो जाएगा ए, श्वेत हो जाएगा, श्वेत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर चौबीस कि चालीस सेंटीमीटर गहराई की बाल्टी पानी से ला, लबालब भरी है तो बाल्टी की ताली की आभासी गहराई क्या होगी। आभासी गहराई आप सभी से पूछ रहा है। चलिए सवाल नंबर चौबीस का चार ऑप्शन दिया गया है, चारों ऑप्शन देख लीजिए कौन सा ऑप्शन सही होगा, आप, आप सभी फटाफट बताइए। सवाल नंबर चौबीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए चालीस सेंटीमीटर गहराई की बाल्टी में पानी से लबलबा भरी हुई है तो आभासी गहराई निकालने के लिए कह रहा है। तो सवाल नंबर चौबीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, तीस सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि जो वस्तुएं सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है उनका रंग कैसा होता है। चलिए सवाल नंबर तीन का चार ऑप्शन दिया गया है, आप ऑप्शन देख लीजिए और बताइए फटाफट कौन सा सही होगा। जो वस्तुएं सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है उनका रंग होगा। साथियों ऐसा ऐसा क्वेश्चन को आप सभी को हम एकदम आराम आराम से अच्छे से बता दिए हैं एक्सप्लेन के साथ, ठीक है ना। तो अभी हम लोग रिवीजन कर रहे हैं तो रिवीजन में इतना स्पीड चलेंगे, इससे ज़्यादा हो सकता है मगर इससे कम अभी टाइम नहीं है, अभी समय नहीं है इससे कम का रिवीजन स्पीड चलना, ठीक है ना। क्योंकि लाइट चैप्टर के बाद अब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी, हीट या सभी जो चैप्टर है मोस्ट वीवीआई उसमें देखने वाले हैं, ठीक है ना। तो समय के अभाव है, रिवीजन में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को हिट करना है, ठीक है। और ऐसा क्वेश्चन को हिट करना है कि जो पूछ बैठे, biharpolytechnic में पूछने का जो संभावना है वैसा वैसा क्वेश्चन को पूछ देखना है, ठीक है ना। तो अगर एक्सप्लेन करते रहेंगे, ऑप्शन बताइए कौन होगा, श्वेत, काला, हरा, लाल, इस तरह से करते रहेंगे तो हमारा जो है आपका समय काफ़ी बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर तीन का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि रंगों का अवशोषित कर लेती है वो रंग है काला, वो रंग है काला, ठीक है ना। तो सवाल नंबर तीन का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा बी, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 25 कि यदि दो माध्यकों के पृथक्करी तल पर प्रकाश लंबवत आपतित होती है तो आपतन कोण होगा। चलिए सवाल नंबर 25 को आप देख लीजिए और कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है कि दो माध्यमों में के पृथक्करी तलों पर प्रकाश लंबवत आपती होती है तो अपवर्तन कोण क्या कितना डिग्री का हो जाएगा, तो वो हो जाएगा आपका जीरो डिग्री का, वो जो हो जाएगा आपका जीरो डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर सवाल नंबर अठारह आप सभी से क्या पूछ रहा है कि अपवर्तन की क्रिया में प्रकाश होती है। चलिए आप सभी को देखना है सवाल नंबर 18 का कौन सा ऑप्शन सही होगा। अपवर्तन की क्रिया में प्रकाश की चाल नहीं बदलती है, सॉरी बोलना नहीं है, आप सभी को ऑप्शन देखकर ऑप्शन ही बताना है। चलिए चलिए फटाफट फटाफट कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, आवर्तन की क्रिया में प्रकाश की आवृत्ति नहीं बदलती है। सवाल नंबर 18 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर 40 की एक समबाहु प्रिज्मों के पदार्थ का अपवर्तनांक यदि रूट थ्री है तो इसका न्यूनतम विचलन कोण होगा। चलिए आप सभी को बताना है इसका न्यूनतम विचलन कोण होगा। सवाल नंबर 40 का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। क्वेश्चन देखिए और फटाफट इसका आंसर बता दीजिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऐसा ऐसा क्वेश्चन आप सभी को बिहार polytechnic में पूछेगा। आप सभी को हम लगातार आप सभी को हम बता रहे हैं कि यह सभी जो क्वेश्चन है काफ़ी vvi है, यह सभी जो क्वेश्चन है काफ़ी vvi है, पूछने का जो संभावना है बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है ना। यह सभी जो क्वेश्चन है पूछेगा ही पूछेगा, क्योंकि यह सभी क्वेश्चन पिछले कई वर्षों में पूछा गया है, ठीक है। चलिए सवाल नंबर 40 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आप सभी को बताना है, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये ऑप्शन हो जाएगा 60 डिग्री। एक समबाहु प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तन रूट थ्री है तो इसका न्यूनतम विचलन कौन हो जाएगा, वो 60 डिग्री के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर 19 की एक बेलनाकार बर्तन की गहराई डी है तो यह बर्तन आपस में न मिश्रित होने वाले समान आयतनों के द्रव से भरा है, तो जिनका अपवर्तनांक N one, N two, N three है, तो बर्तन की आभासी गहराई बताइए। आभासी गहराई निकालना है आप सभी को। चलिए सवाल नंबर 19 का क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन के बाद ऑप्शन बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा। आभासी गहराई आप सभी से पूछा जा रहा है, आभासी गहराई पूछा जा रहा है, तो वो आपका हो जाएगा डी बटे three N one plus N N one plus one by N two plus one by N three हो जाएगा, ठीक है ना। तो सवाल नंबर 19 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है, वो हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 41 की एक व्यक्ति पानी से भरी टंकी को ऊर्ध्वाधर रूप से नीचे देख रहा है तो टंकी की तली 30 मीटर की गहराई पर प्रतीत होती है। यदि पानी का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन हो तो टंकी की वास्तविक गहराई क्या होगी। चलिए सवाल नंबर 41 का आप सभी से टंकी की वास्तविक गहराई पूछा जा रहा है। सवाल नंबर 41 का कौन सा ऑप्शन सही होगा, आप सभी क्वेश्चन को देखें और क्वेश्चन का आंसर कौन सा होगा आप सभी को फटाफट बताना है। जल्दी बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। टंकी की वास्तविक गहराई आप सभी से पूछा जा रहा है तो वो आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उनचालीस दशमलव नौ मीटर, ठीक है ना, उनचालीस दशमलव नौ मीटर। सवाल नंबर इकतालीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर बीस कि एक ग्लास की प्लेट के अंदर एक छोटा सा हवा का बुलबुला है, एक पर, एक प्रेक्षक को यह बुलबुला ग्लास में नीचे की ओर लंब रूप में देखते हुए नज़दीक सतह से दो मिमी की दूरी पर दिख, दिखता प्रतीत होती है, तो वास्तविक दूरी क्या होगी, ग्लास की वास्तविक दूरी क्या होगी, आप सभी से पूछा जा रहा है। तो सवाल नंबर बीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो सवाल नंबर बीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा तीन मिमी, वो जो आपका हो जाएगा वो तीन मिमी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर इक्कीस कि वायु के सापेक्ष किसी द्रव का क्रांतिक कोण पैंतालीस डिग्री है तो उसका द्रव का अपवर्तनांक क्या होगा। चलिए सवाल नंबर इक्कीस देखिए और इक्कीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है कि वायु के सापेक्ष किसी द्रव का क्रांतिक कोण पैंतालीस डिग्री है तो द्रव का अपवर्तनांक पूछ रहा है, तो वो आपका हो जाएगा रूट टू, वो हो जाएगा आपका द्रव का अपवर्तनांक, वो हो जाएगा रूट टू। तो सवाल सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर अड़तीस, सवाल नंबर अड़तीस आप सभी से क्या पूछा जा रहा है कि एक प्रकाश की किरण वायु से होकर एक द्रव में गुजरती है तथा पंद्रह डिग्री सेल्सियस से पंद्रह डिग्री से विचलित हो जाती है। यदि आपतन कोण का मान साठ डिग्री है तो उसका द्रव अपवर्तनांक में कितना होगा, अपवर्तनांक में कितना होगा, आप सभी से अपवर्तनांक पूछा जा रहा है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन आप सभी को हम कई वीडियो में करा दिए हैं, ठीक है ना। न्यूमेरिकल भी आप सभी को हम करा चुके हैं और थ्योरी तो बहुत कराए हैं, न्यूमेरिकल एक से दो ही ना पाँच, दो से तीन वीडियो है आप सभी का, मगर थ्योरी का कम से कम आप सभी को बीस से पच्चीस वीडियो आप सभी को हम करा चुके हैं, ठीक है ना। फिजिक्स सब्जेक्ट का, फिजिक्स सब्जेक्ट का और लाइट चैप्टर से कम से कम पाँच वीडियो तो जरूर है करा दिए हैं, ठीक है ना। यह सभी क्वेश्चन को आप सभी को करा दिए हैं। चलिए आप सभी को क्वेश्चन देखना है और क्वेश्चन बताना है कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। सवाल नंबर अड़तीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। तो सवाल नंबर अड़तीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा अपवर्तनांक होगा वो होगा रूट थ्री और root two, root three by root two हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर उनचालीस कि वायु के सापेक्ष जल तथा कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटे तीन तथा तीन बटे दो है, तो कांच के जल, कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक होगा। आप सभी को यह सभी क्वेश्चन को हम आप सभी के सामने लाए हैं और काफ़ी बार करा चुके हैं, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन देखिए और फटाफट आंसर मारिए क्योंकि यह सभी क्वेश्चन काफ़ी आसान है, यह सभी क्वेश्चन काफ़ी आसान है। तो सवाल नंबर उनचालीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो, वो हो जाएगा नौ बटे आठ। सवाल नंबर उनचालीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सी, ठीक है, वो होगा सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर चार की प्राथमिक रंग होंगे, प्राथमिक रंग कौन सा होंगे? चलिए आप सभी को बताना है प्राथमिक रंग कौन सा होंगे। तो आप सभी जानते हैं लाल, हरा और नीला, लाल, हरा और नीला होंगे, ठीक है ना। तो सवाल नंबर चार का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी, वो हो जाएगा सी। स्पेक्ट्रम का बैजानी, हापी, नाला, यह को, यह जो रंगों का जो ट्रिक है सातों रंगों का, यह आप सभी को याद करने का ट्रिक आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है ना। प्रकीर्णन से आप सभी को क्वेश्चन पूछेगा, प्रकीर्णन से आप सभी से पूछेगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर छब्बीस, सवाल नंबर छब्बीस आप सभी से क्या पूछ रहा है कि पानी की सतह से एक मीटर ऊपर स्थित व्यक्ति को स्वच्छ पानी के तालाब की तली में एक सिक्का तीन दशमलव चार मीटर दूरी पर प्रतीत होता है, तो उस व्यक्ति द्वारा कम से कम कितनी लंबी छड़ से यह सिक्का छुआ जाएगा जबकि पानी का अपवर्तनांक चार बटे तीन दिया गया है। चलिए आप सभी से यहाँ भी अपवर्तनांक ही पूछा जा रहा है, आप सभी से यहाँ भी अपवर्तनांक पूछा जा रहा है, कौन सा ऑप्शन सही होगा। सवाल नंबर छब्बीस का क्वेश्चन देखिए और आंसर कौन सा सही होगा ऑप्शन बताइए। सवाल नंबर छब्बीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, वो हो जाएगा चार दशमलव दो मीटर, चार दशमलव दो मीटर हो जाएगा, ठीक है ना। तो सवाल नंबर छब्बीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछा जा रहा है कि सवाल नंबर पाँच के वर्ण त्रिभुज के शीर्ष पर कौन कौन से रंग दिखते हैं, वर्ण त्रिभुज के शीर्ष पर कौन से रंग दिखते हैं। चलिए सवाल नंबर पाँच का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो वर्ण त्रिभुज के शीर्ष पर जो रंग दिखते हैं वो लाल दिखते हैं, वो जो दिखते हैं वो लाल। सवाल नंबर पाँच का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर, सवाल नंबर सत्ताईस आप सभी से क्या पूछा जा रहा है कि एक कांच की पट्टी की मोटाई मोटाई गुने मीटर है, यदि पट्टी का अपवर्तनांक एन है तथा प्रकाश की चाल सी हो तो पट्टी का पार करने में लगा समय कितना होगा। आप सभी से टी पूछा जा रहा है। चलिए आप सभी से टी पूछा जा रहा है, चाल दे दिया गया है और मीटर और मोटाई भी दिया गया है। आप सभी को बताना है सवाल नंबर सत्ताईस का कौन सा ऑप्शन सही होगा, सत्ताईस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। तो आप सभी को सत्ताईस समय आप सभी से पूछा जा रहा है, समय आप सभी से पूछा जा रहा है, तो आप सभी का जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा एन टी बाई सी, वो आपका निकल कर आएगा एन टी बाई सी। तो सवाल नंबर सत्ताईस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर छः कि लाल और नीले रंगों को मिलाने पर प्राप्त कौन सा रंग होगा, लाल और नीले रंगों को मिलाने पर कौन सा रंग प्राप्त होगा। सवाल नंबर छः को देखिए और कौन सा ऑप्शन सही होगा फटाफट आप सभी बताएं फटाफट। सवाल, सवाल नंबर छः का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी बताएं जरूर। लाल और नीले रंगों को मिलाने पर प्राप्त कौन सा रंग होगा, तो मैजेंटा होगा। लाल और नीले रंगों को मिलाने पर जो प्राप्त होगा वो होगा मैजेंटा। सवाल नंबर छः का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा डी, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर सात की निर्वात तथा एक पारदर्शी माध्यम में प्रकाश की चाल क्रमशः तीन गुने दस पर घात पाँच तीन गुने दस पर घात मीटर प्रति सेकेंड तथा चौबीस गुने दस पर घात आठ मीटर प्रति सेकेंड है तो माध्य माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना होगा? माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना होगा? चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को अपवर्तनांक पूछ रहा है, निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना होगा। तो आप सभी का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन सही होगा पाँच बटे चार, वो ऑप्शन सही होगा पाँच बटे चार। तो सवाल नंबर सात का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, वो होगा ए, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर इकतालीस ग्यारह कि वर्ण विक्षेपण की घटना का कारण क्या है। सवाल नंबर ग्यारह का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है कि वर्ण विक्षेपण की घटना क्या है। चलिए आप सभी को बताना है वर्ण विक्षेपण की घटना क्या है। सवाल नंबर चार का कौन सा ऑप्शन सही होगा? सवाल नंबर ग्यारह का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो वो होगा प्रिज्म पदार्थ का अपवर्तनांक अलग अलग तरंगदैर्ध्य के अलग अलग तरीके से होने के कारण वर्ण विक्षेपण की घटना होती है। तो सवाल नंबर ग्यारह का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, वो ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से किस प्रकार और क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर तैंतीस कि प्रकाश का पूर्ण परावर्तन संभव नहीं हो सकता है जब तक जब प्रकाश किया जाएगा, प्रकाश को हम किसमें हम, चलिए सवाल का पूर्ण परावर्तन संभव नहीं है, प्रकाश का पूर्ण परावर्तन संभव किसमें नहीं है आप सभी से पूछा जा रहा है। सवाल नंबर तैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। तो आप सभी जानते हैं कि प्रकाश का पूर्ण परावर्तन संभव नहीं है जल से कांच में, जल से कांच में संभव नहीं है प्रकाश को ले जाना, ठीक है ना। तो सवाल नंबर तैंतीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन आप सभी का बी हो जाएगा, वो ऑप्शन आप सभी का बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछा जा रहा है कि देखिए आप सभी को एक इम्पोर्टेंट सूचना आप सभी को बता दे रहे हैं कि अभी जो आपके पास 48 घंटा अभी आप समझिए तो अभी आपके पास 20 घंटा आप पढ़ने के लिए तो अभी मोटा मोटी अभी बचा हुआ है आप सभी को, 48 घंटा है मतलब 20 घंटा आप सभी को बचा हुआ है। तो अभी क्या कीजिए, एक बहुत ही ज़्यादा वीवीआई सूचना है कि अभी से आप लाइव क्लास छोड़ दीजिए, लाइव ना अटेंड मत कीजिए। जितना हो सके आप सभी को लाइव क्लास अटेंड नहीं करना है। क्योंकि लाइव क्लास क्यों नहीं अटेंड करना है, क्योंकि लाइव क्लास में ये जो स्पीड है ना, इतना स्पीड से कोई भी टीचर नहीं पढ़ाएंगे आपको, हम हो या कोई भी, कोई भी टीचर आप सभी को इतना स्पीड से नहीं पढ़ाएंगे। और आपका पा-, आपके पास जो है समय की बहुत ही कमी है, समय को कमी है। तो क्या कीजिए आप कि लाइव क्लास जो है, लाइव क्लास जब ख़त्म हो जाए, लाइव क्लास ख़त्म हो जाए तो आप रिकॉर्डेड वीडियो देखिए, रिकॉर्डेड वीडियो देखिए और उसका स्पीड जो है ना, स्पीड वीडियो का जो स्पीड है उसको 1.5 कर लीजिए, ठीक है, 1.5 कर लीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप रिवीजन अभी कीजिएगा ना उतना आपको 30 तारीख को फ़ायदा देगा, उतना आपको 30 तारीख को फ़ायदा देगा, ठीक है ना। तो जितना हो सके उतना आप क्या कीजिए, उतना आप लाइव क्लास को अवॉइड कीजिए, जितना हो सके रिकॉर्डेड क्लास को अटेंड कीजिए, जितना हो सके रिकॉर्डेड क्लास को अटेंड कीजिए। इससे क्या होगा, इससे आप सभी को होगा क्या कि आपका जो है ना नॉलेज, ज़्यादा नॉलेज कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। तो यह डाउट आप सभी का क्लियर हो गया होगा कि लाइव क्लास को अटेंड नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ देख लेते हैं। इसी तरह से रिवीजन में हम लोग फास्ट फास्ट करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी का, हीट का, पीरियोडिक टेबल का, कार्बन का, हम सब इसी तरह से रफ्तार में रहेगा, ठीक है। एक पूरा पूरा का पूरा हम लोग फिजिक्स के क्वेश्चन देखेंगे, 500 क्वेश्चन देखेंगे, मुश्किल से 120 मिनट में हम लोग 500 क्वेश्चन को देखेंगे फिजिक्स का, 120 मिनट में, ठीक है ना। आप सभी को उसमें से कितने क्वेश्चन का आप सभी को पता है, आप सभी हमें लोग को ईमानदारी पूर्वक हम लोग को बताइएगा, ठीक है ना, ईमानदारी पूर्वक बताइएगा। 500 में कम से कम 300 तो क्वेश्चन आप सभी का सही होना चाहिए, तब जाकर आप 90 में कम से कम 30-35 क्वेश्चन आप सही सही मार पाइएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर 12, जब श्वेत प्रकाश वायु से कांच में प्रवेश करता है तो क्या होगा? जब श्वेत प्रकाश वायु से कांच में प्रवेश करता है तो उसका रंग समान किस तरह का होगा? चलिए सवाल नंबर 12 का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। क्वेश्चन देखिए और इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी फटाफट बताइए कि जब श्वेत प्रकाश वायु से कांच में प्रवेश करेगा तो वो लाल प्रकाश सबसे अधिक चाल से चलेगा, वो लाल का उसका प्रकाश जो है सबसे अधिक चाल से चलेगा। तो सवाल नंबर 12 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ना, वो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, वो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर 34 की श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम के सात रंगों में जिसकी आवृत्ति अधिकतम होती है वो रंग कौन सा है? चलिए 34 का सवाल नंबर 34 का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को फटाफट बताना है। चार ऑप्शन देख लीजिए, कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है कि श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम के सातों रंगों में जिसकी आवृत्ति अधिकतम होती है वो रंग कौन सा होगा? तो वो रंग जो होगा वो बैगनी हो जाएगा, वो रंग जो होगा वो बैगनी हो जाएगा। तो सवाल नंबर चौंतीस का जो सही जवाब होगा वो होगा ए, ठीक है। चलिए आप सभी को यह भी जान लीजिए कि प्रिज्म में सबसे ज़्यादा अधिक झुकाव जो होता है वो रंगों का, वो बैगनी रंग का झुकाव होता है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछा जा रहा है, सवाल नंबर तेरह के निम्नलिखित में से प्रकाश के किस रंगों की तरंगदैर्ध्य अधिक लंबी होती है? चलिए सवाल नंबर तेरह का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। क्वेश्चन को देख लीजिए, क्वेश्चन को देख लीजिए और क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी फटाफट बताइए। निम्नलिखित में से प्रकाश के किस रंग की तरंग तरंग दैर्ध्य अधिक लंबी होती है? चलिए आप सभी को बताना है, अधिक लंबी पूछा जा रहा है, अधिक लंबी में कौन सा हो जाएगा? तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा किस में होता है? तो वो हो जाता है लाल में, वो रंग लाल में हो जाता है। तो सवाल नंबर तेरह का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा डी, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछा जा रहा है, सवाल नंबर पैंतीस कि दिए हुए आंकड़ों में से द्रव का अपवर्तनांक है खाली बीकर की ताली का पाठ्यांक ग्यारह दशमलव तीन दो सेंटीमीटर, आधे भरे हुए होने पर ताली का पाठ्यांक जो है ग्यारह दशमलव आठ जीरो सेंटीमीटर, तो द्रव की ऊपरी सतह पर पाठ्यांक बारह दशमलव आठ नौ सेंटीमीटर है, तो वह कितना का बराबर होगा। चलिए सवाल नंबर पैंतीस का सही ऑप्शन कौन सा होगा आप सभी को बताना है। अपवर्तनांक यहाँ पर आप सभी से पूछा जा रहा है, यह तीनों का आंकड़ा देकर आप सभी से अपवर्तनांक पूछा जा रहा है। चलिए सवाल नंबर पैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो वो आपका निकल कर आएगा वन दशमलव चार चार, एक दशमलव चार चार निकल कर आएगा। तो सवाल नंबर पैंतीस का जो सही ऑप्शन होगा ना वो होगा ए, वो होगा ए, ठीक है। चलिए सवाल नंबर सवाल नंबर चौदह का क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि इंद्रधनुष में निम्नलिखित में से कौन सा रंग दिखाई नहीं देता है। चलिए सवाल नंबर चौदह का कौन सा ऑप्शन सही होगा, चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है। इंद्रधनुष में कौन सा रंग दिखाई नहीं देता है, इंद्रधनुष में कौन सा रंग दिखाई नहीं देता है। तो सवाल नंबर चौदह का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा बी, काला रंग दिखाई नहीं देता है, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर छत्तीस कि एक बीकर जब खाली है, खाली है कि पेंदी में एक चिन्ह अंकित कर इस चिन्ह को सूक्ष्मदर्शी द्वारा फोकस करके सूक्ष्मदर्शी को फिर तीन दशमलव जीरो सेंटीमीटर ऊपर उठाते हैं, तो चिन्ह को पुनः फोकस में लाने की बीकर में किस ऊंचाई तक पानी भरना पड़ेगा। पानी का अपवर्तनांक चार बटे तीन दे रखा है। चलिए सवाल नंबर छत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। पानी का अपवर्तनांक दे रखा है, ऊंचाई भी दे रखा है और आप सभी से बीकर की खाली पेंदी मतलब आप सभी से फोकस दूरी पूछा जा रहा है। चलिए सवाल नंबर छत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो वो आपका निकल कर आएगा बारह दशमलव सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर आप सभी निकल कर आएगा। तो सवाल नंबर छत्तीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर उनतीस कि प्रकाश की एक किरण की एक माध्य जिसमें प्रकाश का वेग इतना दिया गया है एक दशमलव पाँच गुने दस पर घात दस सेंटीमीटर और वायु में 20 डिग्री तथा 40 डिग्री के आपतन कोण पर आपतित होती है, तो वायु में प्रकाश का वेग तीन गुने दस पर घात दस सेंटीमीटर से सेकेंड है, तो किरण में पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होगा। आप सभी से सवाल नंबर उनतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा, आंतरिक परावर्तन कोण आप सभी से पूछा जा रहा है। चलिए सवाल नंबर उनतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को फटाफट बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यह सवाल नंबर उनतीस का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कोण जो हो जाएगा वो होगा आपतन कोण के चालीस डिग्री के बराबर होंगे, आपतन कोण के चालीस डिग्री के बराबर होंगे। तो सवाल नंबर उनतीस का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछा जा रहा है कि सवाल नंबर आठ कि वायु में प्रकाश की चाल तीन गुने दस पर घात आठ मीटर प्रति सेकेंड है, तो यदि कांच में प्रकाश की चाल दो गुने दस पर घात आठ मीटर प्रति सेकेंड हो तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक क्या होगा। चलिए यहाँ पर आप सभी से कांच का अपवर्तनांक पूछा जा रहा है। यह सभी क्वेश्चन को हमने काफ़ी बार आप सभी को करा चुके हैं, काफ़ी बार रिपीट यह क्वेश्चन को आप सभी को हमने करा दिए हैं और भी बार आप सभी को बोलें कि यह सभी जो क्वेश्चन है काफ़ी वी वी आई है, ठीक है ना। आप सभी को अभी लग रहा होगा कि यह सभी क्वेश्चन अपवाद है या यह सभी क्वेश्चन जो है नॉर्मल है, यह सभी आने का संभावना नहीं है, लेकिन आपको 30 जुलाई को पता चलेगा कि यही सभी जो क्वेश्चन है आपको देखने को मिला। अगर आप अवॉइड अगर कर रहे हैं अभी तो आपको उसी समय पछताना पड़ जाएगा। देखा गया है कि ज़्यादातर वैसे वैसे क्वेश्चन को बच्चे अवॉइड कर देते हैं जो लगता है उनको कि यह सभी क्वेश्चन नहीं आएगा, ईजी है ईजी है, मगर वहाँ पर देखा जाता है कि यही क्वेश्चन बार बार आ जाता है। जिसको नहीं पढ़ते हैं वही क्वेश्चन आ जाता है, जिसको पढ़ते हैं वो नहीं आ पाता है। यह फैक्ट हो जाता है, समझ गए ना। चलिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को डील कीजिए, ताकि अगर आप देखिए क्वेश्चन को अगर आपको याद भी नहीं रहेगा, अगर क्वेश्चन का अगर आप चेहरा भी देखे रहेंगे ना तो उसका तुक्का सही हो जाता है। अगर आप चेहरा भी देखे रहेंगे तो आपको उसका तुक्का सही होगा, मगर आप क्वेश्चन ही देखे नहीं रहेंगे तो क्वेश्चन का क्या तुक्का मारिएगा, क्या कौन सा ऑप्शन सही मारिएगा, ठीक है ना। चलिए सवाल नंबर आठ का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी फटाफट बताइए, कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को फटाफट बताना है। सवाल नंबर आठ का कौन सा सब ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कांच का अपवर्तनांक पूछ रहा है तो यह आपका ऑप्शन हो जाएगा, यह आपका ऑप्शन होगा बी एक दशमलव आठ, एक दशमलव आठ हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि तालाब के जल की सतह के दो मीटर ऊपर एक लैंप रखा है तो जल का अपवर्तनांक म्यू चार बटे तीन है, तो ऊपर से देखने पर पानी में लैंप का प्रतिबिंब तालाब की तली से मिलता प्रतीत होती है, तो तालाब की गहराई बताइए, तालाब की गहराई बताइए। अपवर्तनांक दे रखा है और आपका मीटर भी दे रखा है, तालाब की हाइट भी दे रखा है। चलिए आप सभी को बताना है सवाल नंबर तीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आप सभी को बताना है। तो इसका ऑप्शन जो सही होगा, तालाब की गहराई जो होगी आठ दशमलव तीन मीटर की गहराई होगी। यह जो होगी आपकी गहराई जो होगी तालाब की गहराई आठ दशमलव तीन मीटर होगी, आठ बटे तीन, ठीक है ना। तो सवाल नंबर तीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सी आठ बटे तीन मीटर, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर नौ की विचलन कोण पर विचलन कोण का मान निर्भर किस पर करता है। चलिए सवाल नंबर नौ का कौन सा ऑप्शन सही होगा, चार ऑप्शन दे रखा है, कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है कि विचलन कोण का मान किस चीज़ पर निर्भर करता है। तो आप सभी जानते हैं कि विचलन कोण का जो मान होता है प्रिज्म के कोण और प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक दोनों पर दोनों पर इसका मान निर्भर करता है। तो सवाल नंबर नौ का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, वो हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर इकतीस कि प्रकाश की एक किरण निर्वात से किसी दूसरे माध्यम में गुजर रही है, तो निर्वात में तरंगदैर्ध्य छः हजार एंगस्ट्रम तथा माध्यम में तरंगदैर्ध्य चार हजार एंगस्ट्रम है, तो इस माध्यम का अपवर्तनांक क्या होगा। आप सभी से यहाँ भी अपवर्तनांक पूछा जा रहा है। प्रकाश का निर्वात का वेग आप सभी को दे रखा है, आप सभी को बताना है कि सवाल नंबर इकतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा। चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है। चलिए चार ऑप्शन दे रखा है, कौन सा ऑप्शन सही होगा।
माध्यम का पर अपवर्तनांक आप सभी से पूछा जा रहा है, प्रकाश का निर्वात आप सभी को दे रखा है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यह आपका ऑप्शन हो जाएगा सवाल नंबर इकतीस का जो ऑप्शन सही होगा वो होगा डी एक दशमलव पाँच होगा, वो होगा एक दशमलव पाँच, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर दस कि जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो दूसरी ओर प्राप्त स्पेक्ट्रम में जिस रंग का विचलन न्यूनतम होता है वो क्या कहलाएगी। चलिए सवाल नंबर दस का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। आप सभी को बताना है कि सवाल नंबर दस का कौन सा ऑप्शन सही होगा। जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से अगर गुजरेगा तो दूसरी ओर प्राप्त स्पेक्ट्रम में कौन सा रंग का विचलन सबसे कम होगा, आप सभी को बताना है। सवाल नंबर दस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो वो हो जाएगा वो लाल का, लाल का न्यूनतम विचलन होता है, ठीक है ना, लाल रंग का जो है वो न्यूनतम विचलन होता है। तो सवाल नंबर दस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा बी, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर छत्तीस कि एक तेल की पतली परत पानी पर तैर रही है, एक प्रकाश की किरण 45 डिग्री के आपतन कोण पर तेल की सतह पर आपतित होती है तो किरण द्वारा पानी के अंदर बनाए गए अपवर्तन कोण का मान होगा। तेल का अपवर्तनांक इतना इतना दे रखा है। चलिए आप सभी को बताना है सवाल नंबर बत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा। सवाल नंबर बत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? पानी का आप सभी का तेल का अपवर्तनांक दे रखा है, पानी का अपवर्तनांक दे रखा है, तो आप सभी को बताना है सवाल नंबर बत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो सवाल नंबर बत्तीस का जो ऑप्शन सही होगा वो होगा ए, साइन इनवर्स जीरो दशमलव पाँच तीन होगा, ठीक है ना। तो सवाल नंबर बत्तीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, ठीक है। चलिए चलिए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर अट्ठाईस की एक सिक्के छोटे टब के तल पर पड़ा है तो इसमें पानी की ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है, तो पानी के लिए म्यू चार बट्टे तीन है, तो जल की सतह से सिक्के की दूरी प्रतीत होगी। चलिए यहाँ पर भी अपवर्तनांक के सूत्र पर आप सभी को यहाँ पर निकालना है, आप सभी को बताना है कि इसका सवाल नंबर 28 का कौन सा ऑप्शन सही होगा। सवाल नंबर 28 का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को बताना है। आप सभी को एक सिक्के का मान भी दे रखा है और पानी की ऊंचाई भी दे रखी है। चलिए आप सभी को बताना है कि जल की सतह पर सिक्के की दूरी, तो सवाल नंबर अट्ठाईस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ग्यारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर, ग्यारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। तो सवाल नंबर अट्ठाईस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सी, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर पंद्रह कि वह प्रिज्म जो आपतित समांतर किरण पुंज के संपूर्ण प्रकाश को समकोण से विचलित कर देती है तो वह क्या कहलाएगी। चलिए सवाल नंबर पंद्रह का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को फटाफट बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। सवाल नंबर पंद्रह का चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो सवाल नंबर पंद्रह का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा पूर्ण परावर्तन प्रिज्म। सवाल नंबर पंद्रह का जो ऑप्शन सही होगा वो होगा सी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर सैंतीस कि किसी प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक एक दशमलव चार एक चार है तथा प्रिज्म का कोण साठ डिग्री है, यदि प्रकाश किरणें सम सममित गमन करती है तो आपतन कोण कितना डिग्री के बराबर होंगे। चलिए आप सभी से यहाँ पर आपतन कोण का बताना है, आपतन कोण का मान कितना होगा आप सभी को बताना है। सवाल नंबर सैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो सवाल नंबर सैंतीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सी, पैंतालीस डिग्री के बराबर होंगे। आपतन कोण होंगे वो पैंतालीस डिग्री कोण के बराबर होंगे। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर सोलह की प्रकाश की एक किरण क्रांतिक कोण पर कांच की ओर से कांच हवा सतह पर आपतित होती है तो आपतन अपवर्तन कोण होंगे, अपवर्तन कोण होंगे। चलिए सवाल नंबर सोलह का कौन सा ऑप्शन सही होगा आप सभी को फटाफट बताना है। कौन सा ऑप्शन सही होगा, फास्ट जल्दी जल्दी आप सभी को बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो आपका हो जाएगा सवाल नंबर सोलह का जो ऑप्शन सही होगा वो होगा सी, नाइन्टी डिग्री के कोण अपवर्तन बनेंगे। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछ रहा है कि सवाल नंबर सवाल नंबर सत्रह, आपतित प्रकाश की तरंगदैर्ध्य बढ़ाने पर किसी माध्यम के अपवर्तनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है। चलिए आप सभी को बताना है सवाल नंबर सत्रह का कौन सा ऑप्शन सही होगा। सवाल नंबर सत्रह का कौन सा ऑप्शन सही होगा कि आपतित प्रकाश की तरंगदैर्ध्य बढ़ाने पर माध्यम के अपवर्तनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो वो घटता रहेगा, आपका जो है अपवर्तनांक जो है वो घटता रहेगा। तो सवाल नंबर सत्रह का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, वो हो जाएगा ए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। साथियों आज की इस वीडियो में हम 50 क्वेश्चन को देखे हैं, ठीक है ना, 50 क्वेश्चन को देखे हैं, वो लाइट चैप्टर का था। ऐसा ऐसा क्वेश्चन था ना, वो सभी के सभी vvi है, यह सभी के सभी vvi question है और एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। एग्जाम में हंड्रेड परसेंट यह सभी जो क्वेश्चन है आने का संभावना हंड्रेड परसेंट है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन पहले भी कई बार पूछ चुका है और इस बार भी पूछेगा, ठीक है ना। यह सभी जो है स्पीड रिवीजन था, इसलिए आप सभी को हमने रिवीजन के कारण इस तरह के स्पीड में आप सभी को हमने क्वेश्चन को बताया है, क्योंकि पहले कई वीडियो में यह सभी क्वेश्चन को आप सभी के सामने हमने रखा है, इसलिए अभी रिवीजन चल रहा है। आज की वीडियो में हम लाइट्स को देखे हैं, नेक्स्ट जो वीडियो आएगा इलेक्ट्रिसिटी हीट उसमें रहेंगे, और तीसरा जो वीडियो आएगा आपको शाम को वो रहेगा केमिस्ट्री का। तीनों चार सब्जेक्ट सब्जेक्ट जो vvi है, carbon, periodic table, metal and non metal, acid base and salt, यह सभी जो चैप्टर है इससे पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो रहेंगे। आज के वीडियो में हम लोग 30 मिनट में हम लोग 50 क्वेश्चन को देखे हैं, लेकिन 120 मिनट में हम लोग 500 क्वेश्चन को देखने का टारगेट रखेंगे। 120 मिनट, 120 मिनट में हम लोग 500 क्वेश्चन को देखने का टारगेट रखेंगे, ठीक है ना। केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री का हम लोग 120 मिनट में 500 क्वेश्चन को देखने का टारगेट रखेंगे। आप लोग सिर्फ तैयार रहिएगा, आप लोग अच्छे से तैयार रहिएगा, ठीक है ना।
तो क्वेश्चन को देखना है और आंसर को एकदम फटाफट मारना है। ऑप्शन देखने का ये मतलब जोड़ घटाव गुना भाग करने का समय नहीं लेना है, क्वेश्चन को देखना है, फटाफट आंसर मार लेना है, ठीक है। आप सभी को एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे कि आपको एग्जाम सेंटर में जाकर पहले क्या करना है और क्या नहीं, उसके बाद कैसे कैसे क्वेश्चन को भरना है आप सभी को हम बता देंगे। तुक्का मारने का वीडियो अगर आप अभी तक नहीं देखें तो तुक्का मारने का वीडियो देख लीजिए। मान लीजिए अगर आपका वहाँ पर एक सेंटर में अगर आपका माइंड काम ना करे, माइंड अच्छे से वर्क ना कर पाए, तो वहाँ पर तुक्का कैसे लगाना है वो तरीका तरीका आप देख लीजिए। तरीका देखने के बाद आप सभी को अगर 20 क्वेश्चन में अगर 90 में अगर सही करते हैं तो कैसे तुक्का मार के आप एक अच्छे गवर्नमेंट polytechnic कॉलेज पा सकते हैं, उसमें अच्छे से बता दिया गया है, ठीक है ना। तो तुक्का मारने का वीडियो भी आप सभी देख लीजिएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं एक नई सीरीज में, जब तक के लिए जय हिंद, ठीक है।